मैं हूँ माला और Mala kitchenstudio में आपका स्वागत है। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चलो वीडियो शुरू करते हैं।
Hello friends, Mala kitchen studio में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ कुछ ऐसे जुगाड़ जो आपके मुश्किल काम को आसान कर देंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो हमारा पहला जो टिप है वो इस तरह की टैप को लेकर है। टैप तो सभी के घर में होता ही है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है उसी टाइम हमें इसका छोर मिलता नहीं है जब हमें इसको यूज़ करना होता है, यानी इसका जो एंड होता है ना वो जल्दी से हमें मिलता नहीं है। हम ढूंढते रहते हैं पर वो नज़र नहीं आता है। तो आप क्या कीजिए, आप इसके छोर को पहले ढूंढ लीजिए और जब इसे यूज़ कर ले तो कुछ इस तरह से इसे मोड़ कर रख दीजिए। नेक्स्ट टाइम जब आप इसे यूज़ करेंगे ना तो ये आपको आसानी से मिल जाएगा और इसमें अपने ढूंढने का जो टाइम है वो बर्बाद भी नहीं होगा। तो है ना बढ़िया टिप। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की ओर। हमारा नेक्स्ट टिप कैंची को लेकर है। तो फ्रेंड्स, अक्सर क्या होता है कैंची की धार ख़राब हो जाती है, हमें कैंची में धार लगवाने के लिए इसे मार्केट में ले जाना पड़ता है, लेकिन हम अब घर पर ही इसकी धार को तेज़ कर सकते हैं। हमें क्या करना है, इस तरह से नमक ले लेना है और यहाँ पर मैंने नमक वाला कंटेनर ले लिया है और इससे हम कैंची की धार को तेज़ करेंगे। हमें क्या करना है, इस कैंची को नमक के अंदर डालेंगे, जहाँ से कपड़ा काटता है ना उसी पार्ट को नमक में डालेंगे। इसको हमें लगातार चलाते रहना है। जिस तरह से हम कपड़ा काटते हैं उसी तरह से नमक में चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपको कैंची को चलाना है। अगर आप फास्ट कर सकते हैं तो फास्ट चला लीजिए। तो इसे लगातार पाँच, पाँच से सात मिनट तक चलाते रहना है। इसी तरीके से जब हम पाँच से सात मिनट तक चलाते रहेंगे तो कैंची की धार अपने आप तेज़ हो जाएगी। और इस तरीके से करने के बाद कपड़ा काट कर देखिए, अगर कपड़ा अच्छे से कट रहा है तो ये आप इसको यहीं इतना ही रहने दीजिए, अगर नहीं कट रहा है तो इसको फिर से आप चलाते रहिए, आराम से इसकी धार तेज़ हो जाती है। इस तरीके से आप जो ग्राइंडर होता है ना उसके जो कांटे होते हैं उन्हें भी तेज़ कर सकते हैं। तो है ना बढ़िया तरीका। तो फ्रेंड्स, आपको ये टिप कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा। अगर टिप अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की ओर। तो हमारा नेक्स्ट टिप है नमक को लेकर। यहाँ हमने नॉर्मल नमक लिया है, लेकिन व्रत वाले नमक को हमें स्टोर करना है और अगर उसमें नमी आ जाती है तो उसमें हम हाँ, चावल तो डाल नहीं सकते हैं। तो मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बता रही हूँ। तो आपको क्या करना है, जब कभी भी व्रत का नमक स्टोर करें तो उसमें क्या डालना है, टिश्यू पेपर। इसमें अगर राइस डालेंगे तो ख़राब हो जाएगा हमारा व्रत वाला नमक। तो आपको टिश्यू पेपर ले लेना है, इसे अच्छे से साफ कपड़े से पोंछ लेना और साफ कपड़े से इस तरह से पोंछने के बाद इसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है। तो टिश्यू पेपर बहुत ही अच्छे से नमी को एब्जॉर्ब करता ही है, तो आपको पता ही है। तो इस तरह से व्रत वाले नमक में डाल देना है और इसके कवर को कस के बंद कर देना है। इस डाल कर रखोगे तो व्रत वाला नमक बिल्कुल सिलेगा नहीं। आप नॉर्मल नमक में भी इस टिप को फॉलो कर सकते हैं। तो बढ़िया टिप। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप की ओर। नेक्स्ट टिप हमारा इस तरह की साड़ी को लेकर है। तो फ्रेंड्स कभी कभी क्या होता है, हम साड़ी को रख देते हैं, ब्लाउज़ पेटीकोट को अलग जगह रख देते हैं और साड़ी को अलग जगह रख देते हैं। और जब जल्दबाजी में हमें साड़ी को पहनना होता है तो इसका पेटीकोट ब्लाउज ढूँढने में नहीं मिलता है। तो आज मैं आपको बहुत ही बढ़िया तरीका बताऊंगी। इस तरीके से आपको तीनों चीज़ें साथ में मिल जाएगी। तो हमें क्या करना है, इस तरह से साड़ी को खोलना है और इस तरह से इसे में पेटीकोट ब्लाउज को रख देना है। फिर से हमें और फिर से हमें इसे फोल्ड कर देना है। तो इस तरीके से जब आप साड़ी को रखोगे ना, बिल्कुल भी साड़ी पेटीकोट ब्लाउज इधर उधर गुम नहीं होंगे, तीनों चीज़ें आपको एक साथ मिलेगी। इस तरीके से आप अपना काफ़ी समय बचा भी पाएंगे। तो ढूंढने में वेस्ट होता है। अगर आपको इस तरीके से नहीं रखना है, हैंगर में हैंग करके रखना है, तो आप क्या कीजिए, आप हैंगर ले लीजिए और पहले पेटीकोट ब्लाउज को हैंग कर दीजिए और उसके ऊपर से आप साड़ी को डालकर हैंग कर दीजिए। इस तरीके से आप रखोगे तो तीनों चीज़ें आपको एक साथ मिल जाएंगी और ढूंढने वाला झंझट भी ख़त्म हो जाएगा। और इस तरीके से इसको आप अपनी अलमारी में कहीं पर भी हैंग कर दीजिए तो आराम से हैंग हो जाता है। बहुत ही बढ़िया तरीका है।
मेरी जो नेक्स्ट टिप है वो इस प्रकार से शूज़ को लेकर है। तो फ्रेंड्स, अक्सर ही आपने देखा होगा कि जब हम ऐसे शूज़ वगैरह पहनते हैं तो उसको पहनने में जो पीछे का साइड होता है ना, वो सही से हमसे पहना नहीं जाता, क्योंकि कभी-कभार ये बहुत टाइट होता है पीछे से और हम कभी अपनी फिंगर से उसको नीचे की साइड करते हैं और, और अपने पैर को शूज़ में डालते हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मेरा जो शूज़ है, देखिए मैं, मैं इसको खींच भी रही हूँ ना तो ये अंदर जा नहीं रहा अच्छे से। तो आज मैं आपको इसका एक सॉल्यूशन बताती हूँ। आपको क्या करना है, आपको लेनी है ऐसे एक स्पून। जी हाँ, तो फ्रेंड्स आपको एक ऐसी स्पून लेनी है और इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ ना, ये देखिए, पहले इस साइड से करना है, फिर इस साइड से इस स्पून को टेढ़ा करके अपने पैर को अंदर की ओर करना है और दूसरे हाथ से इसको खींचना है। ये देखिए, ये मैंने डाल दी ना। अब इसके अंदर से ऐसे करके और इस शूज़ को साइड से भी इसके अंदर से डाल देना है। मैं आपको एक बार और अच्छे से करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इससे क्या होगा कि ये शूज़ है ना, इस चम्मच की सहायता से हमारे जो पैर है वो अंदर चले जाएंगे और ज़्यादा हमें मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो है ना बढ़िया टिप। आई होप आज की टिप्स आपको पसंद आई होगी। कौन सी टिप्स आपको सबसे अच्छी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताना। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching. Bye bye friend, मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट यूज़फुल वीडियो में। Thank you for watching.